क्य ree फारस नाम है आप कहां से आये हैं किस एसकूल में पढ़ते आप इसकूल कंप सुकूब में powiedz हाथ जो पकरे हैं पने डोस्तों का स रख पे आप यहां पे क्यो खरे हैं मुझे पता नहीं आपको बता नहीए आपके इसकूल क बता कुछ मांगने के लिए नहीं कुछ मांगने के लिए क्या मांग है आप लोग कर दिये बंद कर दिये हैं कौन बंद कर दिया है कौन बंद कर दिया है अफनी मांग को ले करके नमस्कार आप देख रहे हैं वेगु राइट वडे मैं हूं आपके साथ मिनाग्छी छाकुर 2017 सबसे पहले साल 2017 में मानव श्रिंखला बनाई गई थी नशा मुक्ती के लिए और फिर उसके बाद 2100 जनवरी 2018 को बिहार में 13654 किलो मिटर में बाल विवा और दहेज पर्था उन्मूलन के लिए मानव श्रिंखला बनाई गई थी आज फिर 19 जनवरी 2020 यानि कि आज एक बार फिर मानव श्रिंखला का 16298 किलो मिटर में 20 रिकॉर्ड बनने जा रहा है और इस मानव श्रिंखला को सफल बनाने के लिए बेगुस राइवासी भी चटाली एकता दिखाते हुए एक दूसरे का हाथ थामे यहां पे खरया हो चुके हैं देखना यह है मैं इन सबसे बात करके यह पूछूंगी कि क्या तीन लगातार तीन साल से जो यह लोग मानव श्रिंखला बना रहे हैं चटानी एकता को दरसा रहे हैं विभिन संकल्पों के शाथ यहां पे मानव श्रिंखला बना रहे हैं वो धरातल पर कितना दिखता है कितना हो रहा है चलिए आज मैं उन सबसे बात करती हूँ आपका नम मेटा नाम रुक्षिंदा है आप यहां पर क्यों खरी है जल जीवन विकास के लिए खड़े हैं यहां पर मानव सिंख्छुला के लिए और भी कोई संकल्प है जिसको लेकर लिए और बहुत सारा संकल्प है कि आहमें जल बचाना है पौधे लगाने हैं बेटी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ हो तो एक एक लोग भी सोचे तो बहुत बरी बात है लेकिन मैं पुझा कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का संकल्प नहीं है अब मैं तो हूँ ही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तथा आपको कितना लगता है कि इस समाज में आप सुरक्षित है किसे कहेंगे कि आप सुरक्षित है बेगुस रही है यह और मुझे अभी तक ऐसा कुछ नहीं लगा है कि यहां पर कुछ हुआ है जैसे कुछ लड़किया कहते हैं कि वह राज चलती है तो लड़का कुछ और समाजिक तत्म है जो गंदी निगाहे और हो गया है कुछ कुछ है चोड़ी जीपे बिकते हैं लगता है जिस्वरक्षाब हो गया हम लोग करा रात में जाने में कोई दिक्कत कि आपको रात कि नोगोजे तास बजे कभी दिक्कत में बता है नाम जोग संकल्प लिए हैं कि बेटियों को सुरक्षित करेंगे अब उस के बीच में बेतियां लगभख सुरक्षित हैं एक दो घटनाएं रोही जाती हैं वो एक दो घटनाएं जो होती है उस पे क्या इस संकल्प के बाद काबू पाया जाएगा हम लोग पूरी कोशिस पूरा संकल्प लिये हैं कि उस पर कंट्रोल किया जाए अब केबल संकल्प में समली तुपस्थित हूं आपके सामने ये कहना है ये जो मानब सिंख्रा है इसके लिए मैं सरकार को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं और इसी तरह हर एक साल होते रहे और ये मानब सिंख्रा आम के साथ राज के साथ देश के साथ बिदेश के साथ ये लेकर के आज यहां पे आप संकल्पी थोकर करके यहाथ एक दूसरे का हाथ थामे आप बच्चों का हाथ थामे खरें दिखे जल जीवन और हर्याली का जो प्रोग्राम है जो एक नैशनल मूव्मेंट के रूप में अब भरता जा रहा है तो उसके समर्थन में हम से लोग सभी खड़े हुए हैं मानुश रंकला बनाकर और एक मैसेज जा रहा है मेरे साथ जो बच्चे खड़े हुएं से मैंने बात चित भी की तो इनके अंदर अपने मौलिक विचार पैदा हो रहे हैं इनके अंदर है प्रानी की हमें पेड़ लगाना है जल बचाना है तो मुझे नाम मेरा राजेश कुमार डी आजी बेगुस्ता अपका नाम अर्विन अर्विन कुमार वर्मार आप यहां जो भी मानुश रंकला के खरे हैं कितना यह धरातल पर कितना सफल होता दिखेगा यह पूरे बिहार राज में जल्यवन हरियाली अभियान नशा मुक्ति अभिया सब्सक्राइब करें नशा मुक्ति अभियान होता है आप लोग जानते हैं कि कोई भी अभियान इसमें एक जन अंदोलन लगातार चलाते रहना पड़ता है कोई ऐसा पॉइंट नहीं होता कि आज हम कहेंगे सफल होता है कहेंगे कहीं पर कानून बनने के बाद जब लोगों का समर्थन उसको मिलता है तब वो अभियान सफल होता है यह ऐसा अभियान है जो लगातार चलाये जाने के ज़रुरत होती है अप वाद सोरूप कहीं न कहीं हमेशा रहता है लेकिन जिस तरीके से जनता इसमें सपोर्ट करती है जागरुपता अभियान कहीं परिनाम है कि लोग सोयम से फोन करके अगर कहीं पर कोई शराब पीता है तो हम लोगो सूचना देते हैं ये पहले ये बात नहीं थी सर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो नारा बुलंद कर रहे हैं आप यहां पे क्या बुरून से लेकर के बाहर तक की बेटी उस रक्षित है इस पे आप वही आपको पताना चाह रहे हैं कानून जब बनाया जाता है केवल वो परियाद तो नहीं होता है अभियान की सफलता हम लोग इसी से आखते हैं कि जब पहले बाल बिवा होता था दहज प्रथा कहीं पे रहती थी तो लोग समाज में उसकी एक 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 सिप्टिबिल्टी होती थी लोग उसका विरोध उत्रा नहीं करते थे जागुरुकता अभियान का परिणाम ये रहा है कि कहीं पे अगर बाल बिवा होता है तो हम लोगो तुरण सूचना आती है यहां तक कि गाहों के लोगों में भी आपस में लोग इसको बिना पुलिस को बिना प्रशासम् को ख़बर किये ही उस विवा को नहीं होने देते हैं लोग समझा देते हैं तो यह सभियान की सफलता इसी से आंका जाना चाहिए कि किस तरीके से लोग जागरूख हुए हैं और समाज में किस तरीके से बाल विवा और दहज प्रथा के लिए एकसेप्टिविल्टी खतम हो रही है धन्यवाद जो मानब शिंखला को सफल बनाने के लिए यहां पेखरे हैं क्या इस सबका संकल पर क्या है तेकि इसमें जो मुख मुद्दे हैं हमारा एक तो शराब बंदी जो 2016 से ही चल रहा है वियार राजी में उसके प्रती और के मिशन जो मानी मुक Soon ने शुरू किया है आने वाली को हम कैसा वातावरन दे रहे हैं कैसा इन्वार्मेट दे रहे हैं कितना शुद्द जल और लोग सड़कों पर आये हुए इसमें लंगभग कितने ने वो गिंती तो हम आपको नहीं पता पाएंगा उसके बाद पता चलिए अपका नाम आपका अश्कुमार धन्यवास जल जीवन हर्याली के पक्ष में दहेश पर था बाल विबार और समाजी कुर्तियों के खिलाब क्या आपने दहेश लिया था शादी में बिल्कुल नहीं लिया था इतना लेट क्यों लगा आपको दहेश पर था कि खिलाब हम पहले भी थे आज भी हैं और आगे भी रहेंगे आपके आपने जो दहेश नहीं लिया तो आपके समाज में आगे आपके बगल अगल बगल के जो भी थे वो आप से कितना सीख लिये हैं आज जब से दहेश पर्था की हम लोगों ने पनाश में शुरुबात की थी कि दहेश पर्था के खिलाब करना है और दहेश नहीं लेकर साधी करना है तब से लेकर आज तक लगभग हमारे गाउंबासियों के द्वारा जो भी साधियां की गई है जो भी युवा की साधी कि अप्से टी कुड़ाव कि अप्से टी कुड़ाव